Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number two, find the MP means marked price if SP is equal to rupees one thousand two hundred twenty two and discount is equal to six percent and second case is SP is equal to rupees four hundred ninety five and discount is one percent. तो यहाँ पर निकालना है आपको एमपी मार्क्ड प्राइस और एसपी दिया हुआ है, Discount परसेंट दिया हुआ है। तो एक बात पहले समझ लीजिए, मार्क्ड प्राइस जो होता है वह उसमें से जब हम Discount माइनस करते हैं, ठीक है, जब Discount माइनस करते हैं तब जाकर बनता है एसपी। मतलब कि हम एसपी जो है निकाल पाते हैं इस फार्मूले से, एमपी में से जब माइनस कर देते हैं एमपी का ही Discount परसेंट निकाल करके, ठीक है, एमपी का ही यदि हम निकाल दें Discount परसेंट, Discount परसेंट तो हमारा निकल जाता है एसपी। और ये जो एमपी में से माइनस करेंगे इसका मतलब कि यदि हम एमपी कॉमन ले लें इसमें से तो मिलेगा हमें वन माइनस Discount परसेंट। और Discount परसेंट को लिख सकते हैं हम लोग Discount अपन हंड्रेड, राइट, मतलब जो भी परसेंटेज में रहेगा अपन हंड्रेड कर देंगे यहाँ पर, और हमारा फॉर्मूला बन जाएगा एमपी, और यहाँ से हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर मिल जाएगा हंड्रेड माइनस Discount. एक्चुअली यहाँ पे Discount परसेंटेज लिखते हैं और लेकिन ये होता है एक्चुअली वो नंबर, जैसे यहाँ पर सिक्स परसेंट है ना, तो यहाँ पर Discount परसेंट की जगह पर लिखेंगे सिक्स परसेंट, सिक्स के लिखेंगे केवल, है ना, अपान हंड्रेड। तो ये फॉर्मूला हो जाता है एसपी निकालने का। लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है एमपी। यदि ये निकालना हो तो एमपी इक्वल टू कैसे करेंगे कि हमें ये पूरी जो क्वांटिटी इधर जो ब्रैकेट के अंदर है ये वाली, इसको भेजना पड़ेगा इस साइड। इसका मतलब कि जो एमपी होगा वो बराबर हो जाएगा, इसको भेजेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, है ना, ये जो भी दिया हुआ है इसका रिसिप्रोकल हो जाएगा इधर, तो मतलब कि ये हो जाएगा एसपी इंटू ये हो जाएगा hundred upon hundred minus discount percent, ठीक है, ये करना पड़ेगा। और यही फॉर्मूला लगा करके हम यहाँ पे जो है फर्स्ट सेकंड में सॉल्व करेंगे और एमपी निकालेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट सॉल्यूशन, तो यहाँ पर है एमपी इक्वल टू हो जाएगा, हम यहाँ पर गिवन नहीं लिख रहे हैं क्योंकि दिया हुआ है यहाँ पे सब दिख रहा है बिल्कुल। तो एमपी इक्वल टू हो जाएगा SP into hundred upon hundred minus discount percent, okay. तो यहाँ पर एसपी कितना है, सेलिंग प्राइस आपका यहाँ दिया है one thousand two hundred twenty two multiplied by hundred upon hundred minus six, यहाँ लिखेंगे सिक्स केवल लिखेंगे और इतना हो जाएगा। अब सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर तो मिलेगा हमें one thousand two hundred twenty two multiplied by hundred upon, यहाँ मिल जाएगा नाइन्टी फोर। कैंसिल आउट करते हैं यहाँ पर तो मिलेगा आपको टू फोर जा एट एंड टू सेवन जा फोर्टीन, यहाँ टू से कटाइए, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू वन जा टू, टू वन जा टू। यहाँ फोर्टी सेवन से कैंसिल आउट होगा। यदि आप फोर्टी सेवन से डिवाइड करेंगे ना यहाँ पर सिक्स हंड्रेड इलेवन में, तो आपको एक मिल जाएगा, यहाँ पर आंसर मिल जाएगा, मतलब थर्टीन से चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर फोर्टी सेवन वन जा फोर्टी सेवन, अब ये कटेगा तो मिलेगा आपको थर्टीन, मीन्स आ जाएगा थर्टीन हंड्रेड रुपीज़। ओके, अब निकाल लेते हैं सेकेंड। तो यहाँ पर भी हम निकालेंगे वही फॉर्मूले से, एम पी बराबर हो जाएगा क्या, S P in bracket hundred upon hundred minus discount percent. Okay, तो एस पी कितना है, एस पी आपका यहाँ पर दिया हुआ है four hundred ninety five, four hundred ninety five into hundred upon, देखिए हंड्रेड में से Discount परसेंट माइनस करेंगे तो वन माइनस करना है, मतलब नाइन्टी नाइन हो जाएगा ये। एक बार ध्यान दीजिएगा, जो नीचे होगा ना डिनोमिनेटर में, वो जिससे कट जाएगा वही, वो उसी नंबर से ये भी कट जाएगा। मतलब कि यहाँ पर इलेवन नाइन जो नाइन्टी नाइन होता है, इलेवन से भी कट जाना चाहिए, तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, फाइव बचाना फिफ्टी फाइव हो गया, तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। अब नाइन वन जा नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव होता है, मतलब कि फाइव इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो ये हो गए आपके दो आंसर्स और यही आपके आंसर्स हैं। ओके, तो thank you so much for watching, bye.